घटना की जानकारी लेने के बाद में मैंने तुरंत पीसीआर को बुलवाया, उनको उस गेट को भी बताया, साथ में उनका जो बच्चा और उनके दामाद उस चोर की पीछा करते हुए उसके घर तक पहुँचे। उन्होंने कहा कि सर मैं अब पूरी कोशिश करूँगा, वैसे हमारा एरिया इतना बड़ा है, हमारे पास में स्टाफ की कमी है, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि वहाँ पर किसी भी तरीके से गश्त बढ़ा दी जाए और आपके सिक्योरिटी गार्ड को भी जो हम साथ में वो एक आश्वासन के रूप में मिलता रहे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar News और मैं आपके साथ ज्योति राघव। जिस राजधानी जयपुर में अभी हाल ही में अट्ठावनवीं डीजीपी आईजी कॉन्फ्रेंस संपन्न हुई है, वहां चोर लुटेरे का तांडव जारी है। नई सरकार भी बन चुकी है, क्राइम कंट्रोल के तमाम दावे फिर भी बेईमानी लग रहे हैं, क्योंकि चोर लुटेरे अब तो यहाँ के धार्मिक संस्थानों को भी बख्श नहीं रहे हैं। देखिए एक रिपोर्ट।
हाल ही में पूरे देश का पुलिस महकमा जिस शहर में जुटा रहा, पूरे देश के कानून के रखवाले जहां तीन दिन रुककर पुलिसिया तंत्र की मजबूती के दावे कर रहे थे, जिस जयपुर में देश की सत्ता के सिरमौर लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह एक साथ प्रवास कर रहे थे, वहां अपराधियों में खौफ तो दूर की बात है, अपराधी बेपरवाह घूम रहे हैं। आए दिन राजधानी में चोरी और लूट की वारदातें तेजी से बढ़ रही हैं। राजधानी जयपुर के सांगानेर इलाके में चोरी की वारदातों ने लोगों की नींद उड़ा दी है। हद तो तब हो गई जब चोर धार्मिक संस्थानों को भी नहीं बख्श रहे। करंट मामला प्रताप नगर के ब्रह्म कुमारी राजयोग सेंटर का है। यहां चोरों ने मेडिटेशन सेंटर के लोहे के गेट को ही निशाना बना लिया, यानी चोर गेट को ही उखाड़ कर ले गए। देखिए, सुनते हैं मेडिटेशन सेंटर के लोगों का क्या कहना है।
पिछले एक वीक की बात बता रहा हूँ आपको कि सेक्टर 18 में दिन में ही हमारा जो है एक सौ बयासी में एक सौ जो वन नंबर का मकान है उसमें से जो है दिन दहाड़े साइकिल की चोरी हो गई। उसकी इतला भी मैंने थाने में कर दी थी। उसके बाद अभी दो दिन पहले ही छः तारीख की रात को हमारे ही यहाँ पर एक जो रेजिडेंट है वो वहाँ से पन्ना धाई से यहाँ पर आ रहे थे भैरू सर्किल की तरफ और पैदल पैदल आ रहे थे। उसी समय उनके हाथ से बैग छीन कर अपराधी ले गए। उसमें उनकी मोटरसाइकिल की, घर की, ऑफिस की चाबियाँ भी थी, ऑफिस के डॉक्यूमेंट भी थे। इसकी समय भी मैंने जो है पीसीआर को इतला दी और पीसीआर वाले आए, लेकिन अभी तक उसमें भी कोई पुख्ता कार्रवाई नहीं हुई।
तो कुछ कहा हो उन्होंने पुलिस वालों ने कि कब तक कार्रवाई होगी, कोई आश्वासन दिया उन्होंने?
उन्होंने आश्वासन दिया है कि सर जल्दी जो है ये अपराध यहाँ से जो है हम ख़त्म करेंगे और जितना हो सके कड़ी से कड़ी कार्रवाई करेंगे। उसके बाद ये सात तारीख की रात की घटना है। अभी हमने जो है यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड लगा रखे हैं। रात को जो है वो साढ़े दस बजे से सुबह साढ़े पाँच बजे तक यहाँ पर अपना गश्त करते रहते हैं। उसी समय हमारे ही सेक्टर में रहने वाले एक सौ छिहत्तर में जो है, एक सौ बयासी में, वो उनके बच्चे और उनके दामाद इधर से निकल रहे थे तो उसी समय ये घटनाक्रम चल रहा था। मतलब उनको एक संदिग्ध लगा कि ये यहाँ से जो है गेट चोरी करके उसमें गाड़ी में डाला है।
अच्छा यहाँ का गेट भी चोरी हो गया।
हाँ यहाँ का गेट चोरी हो गया। तो वो जैसे ही उन्होंने यहाँ से लेकर जाने लगे और उन्होंने जो है उसका पीछा किया और उसी समय हमारे सिक्योरिटी गार्ड मिल गए और उनकी सहायता से उस गेट को बरामद कर लिया और उन्होंने तुरंत ही जैसे मेरे को फ़ोन किया, उसी समय मैं वहाँ पर पहुँचा और घटना की मैंने जानकारी ली। घटना की जानकारी लेने के बाद में मैंने तुरंत पीसीआर को बुलवाया, उनको उस गेट को भी बताया, साथ में उनका जो बच्चा और उनके दामाद उस चोर की पीछा करते हुए उसके घर तक पहुँचे और वहाँ की सारी जानकारी भी हमने उनको दे दी।
सिक्योरिटी वालों को पता चल गया कि कौन चोर था ऐसा।
हाँ, कौन चोर है और जो हमारे यहाँ पर जो रेजिडेंट है जिन्होंने ये कार्रवाई की है उनको भी पता चल गया। उनके दामाद को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा, उनके बच्चे को भी धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने पीछा करते हुए हिम्मत दिखाते हुए वहाँ तक वो पहुँचे। और वो
ये रात के करीब कितने बजे की बात होगी?
पौने ग्यारह बजे के लगभग मेरे को पता चला और ये शायद साढ़े दस के लगभग या सवा दस से ही ये घटना शुरू हो गई थी और उसके बाद में मैं जो ये पूरी कार्रवाई और घटनाक्रम जब किया तो ये बारह बजे तक ख़त्म हुआ।
तो उनकी कार्रवाई आगे क्या पुलिस वालों ने उन पर कार्रवाई की कुछ?
उन्होंने ये कहा था, कल मेरी बात हुई थी टेलीफोनिक, हमारे जो बीट अधिकारी है उनसे, उन्होंने कहा था कि साहब यहाँ जो ब्रह्मा कुमारी वालों को लेकर आइए और एक बार हमें उनका जो है वो दरख्वास्त लिखवा दीजिए और हमने अभी जो है थाने में जाके साहब को दरख्वास्त दी है और अब उन्होंने कहा कि हम कल ही या आज ही उसकी कड़ी कार्रवाई करके और उसको गिरफ्तार कर लेंगे।
तो पुलिस वालों ने कुछ और भी बताया कि यहाँ पे गश्त के लेकर कुछ ऐसे ही कि आगे भी घटनाएँ नहीं हुई?
हालाँकि आपकी और हमारे अनिल साहब की जो बात हुई है उसके हिसाब से उन्होंने कहा कि सर मैं अब पूरी कोशिश करूँगा। वैसे हमारा एरिया इतना बड़ा है, हमारे पास में स्टाफ की कमी है, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि वहाँ पर किसी भी तरीके से गश्त बढ़ा दी जाए और आपके सिक्योरिटी गार्ड को भी जो हम साथ में एक आश्वासन के रूप में मिलता रहे। मैं एम एस राठौड़, प्रताप नगर आदर्श विकास जन सेवा समिति का अध्यक्ष के रूप में यहाँ कार्यभार देख रहा हूँ और पिछले एक साल से हमने बहुत सारे कार्य किए हैं और उसी संदर्भ में हमने अभी रिसेंटली 25/12 से ही सिक्योरिटी की व्यवस्था की थी और सिक्योरिटी की गश्त होने के कारण ही हम इस हादसे को और ऐसे छोटे-छोटे हादसों को पकड़ पा रहे हैं और अब आशा करते हैं कि अगर पुलिस का सहयोग रहेगा तो आगे से इस घटना की पुनरावृत्ति नहीं होगी।
यह Brahma Kumari Rajyoga meditation centre coaching hub के पास स्थित है। इस सेंटर से सटा है देहलावास बालाजी का मंदिर और साथ में ही पास में ही स्थित है आरयूएचएस हॉस्पिटल। बावजूद इसके चोर चोरी करने से बाज नहीं आए, बल्कि बेखौफ होकर गेट को उखाड़ कर ले गए। सांगानेर थाना क्षेत्र में आए दिन इस तरह की वारदातें आम हो गई हैं, लेकिन पुलिस चोर लुटेरों पर लमा, लगाम नहीं लगा पा रही है। सबसे बड़ी बात यह है कि राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा भी इसी विधानसभा क्षेत्र से विधायक चुने गए हैं। नई सरकार बनते ही मुख्यमंत्री ने कहा था कि उनका पहला काम ही राजस्थान से अपराध का ग्राफ कम करना है और इसमें कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी, लेकिन कोताही तो अभी भी जारी है।